Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर के सितंबर में एग्जाम कंडक्ट नहीं होने के चांसेस बढ़ रहे हैं और जब सितंबर में फाइनल ईयर के एग्जाम नहीं होंगे तो नीट व जेई भी पोस्टपोन होने की संभावना बढ़ रही है। यूनिवर्सिटी के फाइनल ईयर के एग्जाम जो सितंबर में करवाए जाने हैं उनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका लगी थी, उसकी हियरिंग तो 10 अगस्त को है, मगर सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र और दिल्ली गवर्नमेंट को इसके रिगार्डिंग 7 अगस्त तक Affidavit फाइल करने को कहा था, क्योंकि दिल्ली और महाराष्ट्र गवर्नमेंट का कहना है कि कोविड 19 के चलते सितंबर में एग्जाम कंडक्ट नहीं करवा सकते और इसी को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने फाइनल ईयर की एग्जाम भी कैंसिल कर दी है। अभी सबसे बड़ी अपडेट यह है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट में Affidavit फाइल कर दी है, जिसमें कहा गया है कि प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल कोर्स के फाइनल ईयर के एग्जाम कैंसिल का जो डिसीजन लिया है वो पूरे होशो हवास में लिया है और स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी के डिसीजन को भी उन्होंने ऑन रिकॉर्ड रखा है। ये decision state disaster management committee द्वारा 13 जुलाई को लिए गए थे। स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट कमेटी का कहना है कि 6 जुलाई को यूजीसी ने रिवाइज्ड गाइडलाइन जो जारी की थी उसके अकॉर्डिंग महाराष्ट्र स्टेट सितंबर में एग्जाम कंडक्ट करवाने की स्थिति में नहीं है, क्योंकि काफ़ी सारे Exam centre कोविड सेंटर बन चुके हैं और महाराष्ट्र गवर्नमेंट स्टूडेंट की जान को खतरे में नहीं डाल सकती। तो दोस्तों, महाराष्ट्र स्टेट ने ये जो Affidavit सुप्रीम कोर्ट में फाइल की है उसमें सितंबर में एग्जाम कंडक्ट नहीं होने के चांसेज और बढ़ गए हैं। अभी ऐसा लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी स्टूडेंट के फेवर में ही आएगा। तो वेट करते हैं 10 अगस्त 2020 का सुप्रीम कोर्ट के फैसले का। इसके बारे में जो भी डिसीजन होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और हम सभी इस बात को जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का जब सितंबर में फाइनल ईयर की एग्जाम कैंसिल करने का ऑर्डर आता है तो निश्चित ही जेई व नीट की एग्जाम भी पोस्टपोन हो सकती हैं। तो वेट करते हैं 10 अगस्त 2020 के सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन का। तो जो भी इसका डिसीजन रहेगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।